हेलो दोस्तों, Aanchal Terrace Garden में आपका स्वागत है। आज है अप्रैल की पाँच तारीख। वीडियो की शुरुआत करते हैं खूबसूरत पर्सलेन, जो समर सीजन का बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट होता है, परमानेंट। आज की वीडियो में मैं आपको अपने प्लांट्स दिखाऊंगी जो बिना ग्रीन नेट के भी बहुत अच्छे से सरवाइव कर रहे हैं। समर गार्डन बिना ग्रीन नेट के भी चल जाता है फ्रेंड्स, और अच्छे फ्लावर्स आप ले सकते हैं। कुछ बातों का ध्यान रखना है। अभी जो मैं अपने गार्डन में कर रही हूँ, प्लांट्स को अच्छे से फ्लावर्स में लाने के लिए और साथ ही प्लांट्स को तरोताज़ा रखने के लिए, वही आपसे शेयर करूँगी। ये सारे मेरे प्लांट्स दीवार के किनारे रखे हुए हैं, जहाँ पर 12 बजे तक की सनलाइट इनको मिल जाती है, 12-1 बजे तक। कुछ विंटर प्लांट्स अभी भी अच्छे से चल रहे हैं और हमारे यहाँ का टेम्परेचर 40 प्लस हो गया है दिन का। बहुत ज़्यादा गर्मी बढ़ गई है। अप्रैल और मई के महीने में हमारे छत्तीसगढ़ में बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है। यहाँ तितली प्लांट देखिए, ये छाए में रखा हुआ है और ये धूप में, तो धूप में जो तितली प्लांट है उसके पत्ते बिल्कुल तितली की तरह हो गए हैं और बंद हो गए हैं, और जो छाए में रखा है एकदम दीवार से सटा हुआ, उसका अच्छा हालत है। तो तितली प्लांट को आप एक दो घंटे की सनलाइट मिले ऐसे जगह पर भी रख सकते हैं। मैंने एक बास्केट नीचे अपने पोर्च गार्डन में भी रखा हुआ है, जहाँ पर ब्राइट लाइट आती है, सनलाइट उनको नहीं मिलती, तो वो भी अच्छे से चल रहे हैं। और यहाँ जो परमानेंट प्लांट है उनको धूप में कुछ भी नहीं होता। यहाँ देखिए पर्सलेन, पर्सलेन तो समर सीजन का राजा प्लांट होता है। मेरे गार्डन में ये जो पर्सलेन आप देख रहे हैं ना, ये सीड से ग्रो होते हैं। मुझे इसकी कटिंग लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, सीड से ही ये बहुत ज़्यादा मात्रा में ग्रो होते रहते हैं, क्योंकि मिट्टी में सीड गिरे रहते हैं, जिसके कारण ये हर पॉट में उगाते हैं। और यहाँ पर ग्राफ्टेड अडेनियम है, जिसकी मैंने ऑनलाइन शॉपिंग करी थी, वही है ये चार प्लांट। बहुत अच्छे से ग्रोथ तो इनकी नहीं हो रही है। और यहाँ पिंक अपराजिता डबल पेटल आप देख रहे हैं, सीड से ये तैयार प्लांट है। इसको फुल सनलाइट में मैंने रखा हुआ है, कुछ भी नहीं होता। अपराजिता का प्लांट है वो फुल सनलाइट का प्लांट होता है। समर सीजन में भी आप इसको फुल सनलाइट में रख सकते हैं। यहाँ पर दिन भर की रोशनी, दिन भर की धूप पड़ती है। और ये अडेनियम के सीड हैं जो फट गए और उड़ भी गए। पिंक अडेनियम के सीड थे, मुझे पता ही नहीं चला, नहीं तो मैं इसको कलेक्ट करती। और इधर उधर ये सारे बिखर गए, मुझे दिख भी नहीं रहे हैं। दो तीन सीड ही यहाँ पर नज़र आ रहे हैं बिखरे हुए। तो इसको बांधना पड़ता है, नहीं तो फिर रोज़ देखने पड़ देखना पड़ता है। अभी दो तीन दिन से मैं टेरिस पे आ नहीं रही थी, और आ भी रही थी तो मेरा ध्यान इस तरफ़ नहीं गया। ये देखिए, ये उड़ गए हैं और ये सिंगल पेटल पिंक वाला है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये तीन सीड मुझे यहाँ पर मिले हैं और इसको मैं यहीं पर मैं दबा दूँगी। ये अडेनियम के पॉट में ही यदि ये जर्मिनेट हो जाते हैं तो अच्छी बात है। वैसे तो मेरे पास दस बारह प्लांट है इसके, बेबी प्लांट पिंक वाले के। तो यहाँ पर मैंने झुंड में रखे हुए हैं सारे प्लांट को। समर सीज़न में आप दीवार के किनारे रखें सारे प्लांट को और एकदम ग्रुप में रखें झुंड बनाकर, जिससे होता क्या है, इनको गर्मी ज़्यादा महसूस नहीं होती, एक दूसरे से चिपक के जब रहते हैं तो। और ये देखिए, ये हमारा सुगंधराज का प्लांट है, इसमें भी फ्लावर आ रहे हैं, खुशबूदार होता है। और यहाँ पर आप देख रहे हैं वो फ़र्स्ट लव है। फ़र्स्ट लव में भी देखिए कितनी सारी कलियाँ बनी हैं और फ्लावर भी कितने अच्छे से आ रहे हैं। तो ये भी दीवार के किनारे ही रखा हुआ है। बारह एक बजे तक इनको यहाँ पर धूप मिल जाती है। और इस धर का एरिया आप देख रहे हैं, इनको दिन भर की सनलाइट मिलती है। ये सारे प्लांट मेरे सुबह से लेके शाम तक सनलाइट में रहते हैं। और टिकोमा वगैरह प्लांट है, ये अलमंडा, टिकोमा एक्जोरा, अबोली, तो इनको धूप चाहिए होता है, कोई ख़ास दिक्कत नहीं होती इनको। पाउडर पफ, ये सब सनलाइट के ही प्लांट हैं, देख सकते हैं आप, बहुत बढ़िया इसमें फ्लावर आ रहे हैं। और यहाँ देखिए पर्सले सीड से ग्रो हुआ है और पीछे आप देख रहे हैं ये भी सीड से ही तैयार हुआ है। और ये देख सकते हैं इसका कलर क्रीमिश कलर है, वाइट भी नहीं है और येलो भी नहीं है। और इधर भी देखिए ये भी पूरे दिन की सनलाइट में ही रहते हैं। थिथोनिया का प्लांट है, सीजनल प्लांट होता है ये, रेनी सीजन तक इसमें फ्लावरिंग होती है। उसके बाद मैं इनको निकाल दूँगी। और ये सन सनफ्लावर का प्लांट है, इसमें बर्ड्स आ गए हैं। और यहाँ पर भी आप देख रहे हैं वो ऐसे प्लांट हैं जिनको सनलाइट चाहिए होती है। यहाँ देख सकते हैं यूफोरबिया है और मैक्सिकन पिटूनिया है, जिसके दो कलर दिख रहे हैं यहाँ पर आपको। और ये विंटर के प्लांट्स हैं, तो विंटर के प्लांट्स तो हमारे ख़राब हो ही जाते हैं, धीरे-धीरे हो रहे हैं ख़राब। और यहाँ भी इनको बारह एक बजे तक सनलाइट मिलती है। और यहाँ स्थल कमल है, स्थल कमल में देखिए कितने अच्छे से बर्ड्स बने हुए हैं। ये विनका है, सभी पेंटास है, आप देख रहे हैं। स्थल कमल में आज एक फ्लावर भी खिला हुआ है। और अभी बारह बजे है दोपहर के, जब मैं ये वीडियो बना रही हूँ। इसका कलर भी देखिए चेंज हो गया है, सुबह एकदम वाइट कलर था फ्लावर का और अभी लाइट पिंक हो गया है और शाम को डार्क पिंक हो जाएगा।
बहुत बढ़िया प्लांट है, कटिंग से बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है। एक कटिंग मैंने फिर से तैयार कर ली है इसकी। और ये देखिए, ये पर्सलेन सीड से ही तैयार हुए हैं। ये देख रहे हैं, ये शेडेड वाला पर्सलेन, यहाँ पर येलो वाला है। येलो में भी दो तीन कलर निकल के आते हैं, लाइट डार्क करके। और पिंक है, वाइट है, ये देख सकते हैं, ऑरेंज है। तो इस तरह से अपने आप ही कलर चेंज वाला सीड से तैयार हो जाता है पर्सलेन का प्लांट। जो पॉलिनेटर आते हैं हमारे गार्डन में, पॉलिनेशन होता है, उसके कारण नए नए कलर्स निकल के आ जाते हैं। और ये भी सीड से तैयार विनका है। और यहाँ देखिए एक और बहुत प्यारा सा कलर पर्सलेन का। तो इसकी कटिंग लगा के भी मैं बहुत सारे प्लांट रेडी कर सकती हूँ, लेकिन मैं कटिंग नहीं लगाती पर्सलेन की। मेरे यहाँ तो सीड से ही उगता है, बहुत हर पॉट में आपको दिखेगा। ये देखिए यहाँ पर वाइट गुड़हल में फ्लावर आया है। एक और चीज़ दिखाती हूँ मैं, ये जो सेवंती का पॉट है, इसी में मैंने तीन कटिंग गड़ा दिया था ब्लीडिंग हार्ट का। जब मैंने प्रूनिंग करी थी, लगभग एक दो महीना हो रहा होगा, और गड़ा दिया था और ऐसे ही सनलाइट में ही रहा ये कटिंग। तो देखिए सनलाइट में भी ये ग्रो हो गया और फ्लावर भी आ रहा है। तो हम कह नहीं सकते, कोई कोई कटिंग इतने अच्छे से ग्रो हो जाते हैं, उसको शेडी प्लेस में रखने की ज़रूरत ही नहीं होती, वो फुल सनलाइट में भी ग्रो हो जाते हैं। तो प्रकृति कुछ भी दिखा देती है फ्रेंड्स। और यहाँ पर मैंने देखिए इसको भी मैंने फुल सनलाइट में रखा है। कल ही मैंने कटिंग लगाई है पोर्चुलाका की। पिछले साल के पोर्चुलाका थे मेरे पास, जिसकी हालत अच्छी नहीं थी, मैंने सबको हटा दिया। ये देखिए ये टायर टायर प्लांटर में था और जो अच्छी अच्छी कटिंग थी, ग्रो हो रही थी नए नए स्टेम, उसको मैंने कटिंग लगा दिया है। देखते हैं ये जर्मिनेट होते हैं कि नहीं। इनको मैं सनलाइट में ही रखती हूँ। यहाँ पर आप देख रहे हैं वो हिबिस्कस है। और ये देखिए ये वाला कितना अच्छा, इसको मैंने उखाड़ कर यहाँ पर लगाया हुआ है। दूसरे पॉट में ये उगा हुआ था पर्सलेन। तो समर के प्लांट आप लगाइए। ये देखिए बिगोनिया को भी मैंने कल सेपरेट किया और रात भर यहीं पर था और अभी भी तेज़ धूप में पड़ा हुआ है, तो इसको सेडी प्लेस में मैं रख दूँगी। कटिंग से रेडी हुआ था। तो इस तरह से देखिए आप साइड में, ये देखिए यहाँ पर पूरे दिन भर की सनलाइट में रहते हैं ये प्लांट, कुछ भी नहीं होते इनको। फुल सनलाइट के प्लांट है। यहाँ मैक्सिकन पिटूनिया उगा हुआ है और ये सारे हिबिस्कस हैं, देसी हिबिस्कस है। और ये चांदनी है, चांदनी यहाँ पर देख रहे हैं वो मैक्सिकन पिटूनिया फिर से सीड से ही तैयार हुए हैं। और ये चंपा है, इसको भी फुल सनलाइट चाहिए। और यहाँ पर अलमंडा वाइन है, दो तरह के, इनको भी फुल सनलाइट ही चाहिए होता है। बोगनविला को भी फुल सनलाइट चाहिए, ये भी बहुत अच्छे से चलते हैं। तो ऐसे ऐसे प्लांट आप समर सीजन में लगा सकते हैं जिनको फुल सनलाइट में भी वो सरवाइव कर जाते हैं। यदि आपके पास टेरिस है और सेडी प्लेस नहीं है तो चुन कर प्लांट लगाइए। समर के परमानेंट प्लांट बहुत सारे हैं, कनेर है, नाग चंपा है और ये है मधुमालती है, बहुत सारे प्लांट्स हैं जिसको आप लगा सकते हैं। और दो टाइम वाटरिंग करिए, दो टाइम पानी दीजिए। मैं तो सुबह शाम दोनों टाइम पानी देती हूँ। और जिन प्लांट्स की में नमी रहती है उनमें नहीं डालती। और शावरिंग करिए दो तीन दिन के गैप में। तो यही दिखाना था, मिलते हैं।